आपने एक पेंटर को सौ रुपए दिए उसके काम के लिए। उस पेंटर ने अपने बच्चे के लिए उन्हीं सौ रुपए से किताबें खरीदी और उस किताब वाले ने शाम को घर जाते वक्त सौ रुपए की सब्जियां खरीदी। अब आप दो सवालों के जवाब दीजिए। इस छोटी सी इकोनॉमी का GDP मतलब सकल घरेलू उत्पाद या gross domestic product क्या है? और दूसरा सवाल, इस उदाहरण की इकोनॉमी में कितना रुपया सर्कुलेशन में है? चलिए आज हम GDP को ऐसे समझते हैं कि फिर कभी आपको इसे समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। आपने देखा कि इस उदाहरण की इकोनॉमी में कुल तीन लोगों ने सौ सौ रुपए कमाए। आपने पेंटर को दिया, पेंटर ने किताब वाले को और किताब वाले ने सब्जी वाले को। तो यहां हुए कुल तीन ट्रांजैक्शंस सौ सौ रुपए के। तो इस अर्थव्यवस्था की, इस छोटे से उदाहरण की अर्थव्यवस्था की कुल GDP हुई तीन सौ रुपए। लेकिन उन तीनों ने उसी सौ रुपए को आगे बढ़ाया जो आपने सबसे पहले उस पेंटर को दिया था। तो दूसरा सवाल कि कितने रुपए इस इकोनॉमी में सर्कुलेशन में है, तो उसका जवाब है सौ रुपए और मात्र सौ रुपए। अब ये सौ रुपए इसी उदाहरण की GDP को आगे बढ़कर एक लाख का भी बना सकते हैं। अब वो कैसे? जितने ज्यादा ट्रांजैक्शंस उतनी बड़ी GDP. भारत की GDP अभी तकरीबन 3.75 ट्रिलियन डॉलर्स की है। अब इसका ये मतलब नहीं कि 3.75 ट्रिलियन डॉलर्स के बराबर के रुपए अभी सर्कुलेशन में है। इसका मतलब ये है कि 3.75 ट्रिलियन डॉलर्स के ट्रांजैक्शंस हो रहे हैं। चलिए इसी के साथ फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन भी समझ लेते हैं। फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन का मतलब है जब एक बेचने वाला अपने सामान, सेवा या किसी भी एसेट के बदले में खरीदने वाले से उसका मूल्य लेता है। आप जब अपनी सेवाएं उन्हें देते हैं जहां आप काम करते हो, तो उसके बदले में आपको तनख्वाह मिलती है। यह भी एक फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन हुआ। एक रॉबस्ट इकोनॉमी जो तेजी से आगे बढ़ रही है, वहां ट्रांजैक्शंस भी ज्यादा होंगे, क्योंकि आपके पास ज्यादा पैसा होगा, आप उन्हें ज्यादा खर्च करोगे, वो पैसा घूम के आपके पास आएगा ज्यादा सैलरी या ज्यादा मुनाफे के रूप में। तो इसका यह मतलब हुआ कि GDP is the total value of all financial transactions that take place in a country. Hindi में कहें तो GDP किसी भी देश में होने वाली सभी वित्तीय लेन देन का कुल मूल्य है। इस वजह से लोग GDP की बात करते हैं ये जानने के लिए कि देश की अर्थव्यवस्था का क्या हाल है। हम उम्मीद करते हैं कि आपको GDP का मतलब समझ में आ गया होगा। अगर आप जानना चाहते हैं कि सरकार GDP को कम या ज्यादा करने में क्या रोल अदा करती है और काले धन से देश की GDP पर क्या असर होता है, तो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। हम आगे इस पर वीडियो बनाएं। ऐसे Finance से जुड़े विषयों को Hindi भाषियों तक सरल शब्दों में लाने का हमारा प्रयास अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।